अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूवर्स, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है cardiolipin antibodies test. इस टेस्ट को एंटी cardiolipin antibodies भी कहा जाता है। वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना topic cardiolipin antibodies test.
Dear viewers, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो वो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके।
सबसे पहले हम ये जानेंगे कि cardiolipin antibodies है क्या। Cardiolipin दरअसल में चर्बी की एक किस्म है जिसे फास्फोलिपिड भी कहा जाता है और इसका जो रोल है वो है क्लॉटिंग में, यानी जब भी हमारे जिस्म में खून बहता है, ज़ख़म लगता है, तो ये खून को रोकने में मदद मुहैया करते हैं। ये मौजूद होते हैं प्लेटलेट्स में और सेल्स के सेल मेम्ब्रेन में ये मौजूद होते हैं। Cardiolipin antibodies दरअसल में ऑटो एंटीबॉडीज़ होती हैं जो हमारा जिस्म गलती से बनाना शुरू कर देता है cardiolipin के ख़िलाफ़, और जब ये एंटीबॉडीज़ यानी ऑटो एंटीबॉडीज़ बनती हैं तो हमारे जिस्म में जगह जगह पर abnormal clotting शुरू हो जाती है जो कि जिस्म के लिए बहुत नुकसानदेह होती है। अभी हम बात करेंगे कि इस cardiolipin antibodies की कितनी अक़साम हैं। जब ये टेस्ट लेबॉर्ट्री में आता है तो कितनी अक़साम की एंटीबॉडीज़ का टेस्ट किया जाता है ब्लड में जो कि दरअसल में ऑटो एंटीबॉडीज़ होती हैं। तो इसकी जो पहली किस्म है वो है आईजीजी, दूसरी है आईजीएम और तीसरी है आईजीए। अभी हम बात करेंगे कि इस टेस्ट की तशख़ीसी अहमियत क्या है। इस टेस्ट की तशख़ीसी अहमियत उन लोगों में है जिनमें abnormal clotting शुरू हो जाती है या जिनमें thrombosis शुरू हो जाता है, तो ऐसे लोगों में इसकी वजह जानने के लिए ये टेस्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। वो ख़वातीन जिनकी बार बार बच्चे जो हैं वो ज़ाया होते हैं इस cardiolipin antibodies की वजह से, तो ऐसी ख़वातीन में भी वजह जानने के लिए ये टेस्ट बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है। इसके अलावा anti phospholipid antibody syndrome की तशख़ीस के लिए और सिस्टेमिक लूपस इरिथेमाटोसिस की तशख़ीस के लिए भी ये टेस्ट बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है। अभी हम बात करेंगे कि cardiolipin antibodies का नॉर्मल लेवल खून में क्या होता है। तो आईजीजी का जो नॉर्मल लेवल होता है वो होता है लेस देन 15 जीपीएल यूनिट्स। जो आईजीएम है उसका नॉर्मल लेवल होता है लेस देन 12 एमपीएल यूनिट्स और जो आईजीए है तो उसका नॉर्मल लेवल होता है लेस देन 12 एपीएल यूनिट्स। बात करेंगे कि इस टेस्ट के लिए खून का नमूना किस बोतल में लिया जाता है, तो तीन से पाँच एम एल खून का नमूना लिया जाता है रेड टॉप ट्यूब में या जेल ट्यूब में, सेंट्रीफ्यूज किया जाता है, सीरम को निकाला जाता है और फिर एलाइजा मशीन पर या एडवांस किसी और एनालाइज़र पर जो कि केमिस्ट्री का होता है उस पर इस टेस्ट को रन किया जाता है और इन एंटीबॉडीज़ के लेवल का पता लगाया जाता है। अभी हम बात करेंगे कि वो कौन सी मेडिकल कंडीशंस हैं जिसमें cardiolipin antibodies का लेवल बहुत ज़्यादा बुलंद हो जाता है, तो वो वजह हैं thrombosis, Abnormal blood clotting या वो ख़वातीन जिनके बच्चे बार बार ज़ाया हो रहे होते हैं, सिस्टेमिक लूपस एरिथेमाटोसिस, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया जिसमें प्लेटलेट्स बिल्कुल कम हो जाते हैं, नॉर्मल लेवल से भी नीचे आ जाते हैं, प्री एक्लेम्पसिया में, एपिलेप्सी में, कोरिया में और anti phospholipid antibody syndrome जैसी कंडीशंस में जो cardiolipin antibodies होती हैं तो इसका लेवल खून में बुलंद हो जाता है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, मेरे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।